अब हम देखते हैं कोयले का निर्माण। कोयले का जो निर्माण है वो कैसे हुआ? तो ये प्राचीन जो वनस्पतियां हैं उनका परिवर्तित रूप हम कह सकते हैं और कोयला प्रमुख रूप से परतदार चट्टानों में हमें मिलता है। हम सभी को मालूम है जब पृथ्वी पर उष्णकटिबंधीय जलवायु थी, तो उष्णकटिबंधीय आर्द्र और उष्णकटिबंधीय जलवायु थी, तब आ, हमारी पृथ्वी की सतह पर बहुत बड़े-बड़े वृक्ष और वनस्पतियां उस समय विद्यमान थीं, उपस्थित थीं। तो बहुत समय के बाद जब वो वनस्पतियां जो हैं वो धरातल की सतह पर दब गईं, तो निरंतर हम, हमको पता है कि पहले एक समय ऐसा था जब आर्द्र और उष्णकटिबंधीय जलवायु थी, फिर हिमयुग आया, फिर जो जलवायु है वो आर्द्र और उष्ण हो गई। तो ये जो जलवायु में परिवर्तन होते गए, या हम ये कहें कि समय के साथ-साथ वो वनस्पतियां जो हैं वो धरातल की सतह पर, पृथ्वी की सतह पर दब गईं। अब कोई भी चीज़ उसके बाद आ, फिर से दूसरी वनस्पतियां जो हैं आ, उनकी उत्पत्ति हो रही है, फिर से उनमें दबाव बढ़ रहा है, तो निरंतर समय के साथ-साथ उनमें ताप और दाब में, आ, ताप और दाब के प्रभाव से क्या हुआ, उन वनस्पतियों का जो पानी है, वाष्प जो है वो निकल गया और लगातार ताप और दाब के बढ़ने के कारण वो वनस्पतियां जो हैं वो हम अभी देख रहे हैं जो कोयले का रूप, कोयले में वो परिवर्तित हो गई। और इसीलिए हम कह रहे हैं चूंकि वनस्पतियों से इनका निर्माण हुआ है तो ये जो है जीवाश्म ईंधन कहे जाते हैं। जब हम कोयले की क्वालिटी देखेंगे कि ये किस किस क्वालिटी का होता है, तो हम ये देखेंगे जो सबसे अच्छी किस्म का जो कोयला होता है वो पूर्ण रूप से ताप और दाब से परिवर्तित हो चुका है या कोयले का रूप ले चुका है। और जो निम्न कोटि का कोयला हो, होता है, जैसे हम पीट कोयले की, विशेषकर पीट कोयले की जब बात करेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि वो एक अर्ध पके हुए रूप में, या हम ये कह सकते हैं कि ताप और दाब के फलस्वरूप उन वनस्पतियों का पूर्ण रूप से परिवर्तन नहीं हुआ है, इसलिए वो जो कोयले हैं वो अभी भी लकड़ी से कोयले में परिवर्तित रूप में हमें नहीं मिलते हैं और हम उसे चूँकि कोयले के रूप में उसका परिवर्तन ही नहीं हुआ है तो उसमें बहुत अधिक धुआं होता है, कार्बन की जो मात्रा है वो बहुत कम होती है, इसलिए हम इसे निम्न कोटि का कोयला भी कहते हैं।
अब हम ये देखेंगे कि आ, हम पृथ्वी के जब इतिहास में गए तो हमने बात की कि आ, जिस समय जो कार्बोनिफेरस युग था उसमें बहुत वृहद पैमाने पर हम जो एक कोयले का जो निर्माण हुआ था कार्बोनिफेरस युग में, लगभग आज से 25 करोड़ वर्ष पूर्व। और इन कार्बोनिफेरस युग में तो कोयले का निर्माण हुआ ही, और इसके बाद के समय में भी जब हम बात करेंगे तो आप देख रहे हैं क्रिटेशियस युग में और टर्शरी युग में और साथ ही साथ जुरेसिक काल में भी कोयले का निर्माण हुआ है। और जब हम अपने भारत की बात करें तो हमारे भारत में आ, दो युग के जो हैं कोयले मिलते हैं। पहला है गोंडवाना क्रम की चट्टानें और दूसरा जो है वो आपका टर्शरी क्रम की चट्टानें। तो गोंडवाना क्रम की भी जब हम चट्टानों की बात करेंगे तो ये आपके प्रमुख रूप से हम मध्यवर्ती जो क्षेत्र हैं, प्रायद्वीपीय पठार के जो राज्य हैं, वहाँ पर हमको अधिक देखने को मिलता है। और पूरे भारत में भी हम बात करेंगे तो लगभग 98% जो कोयला है वो इस गोंडवाना क्रम या गोंडवाना युग की चट्टानों का ही है। और इसमें हम राज्य देख लेते हैं, झारखंड है आपका, पश्चिम बंगाल है, ओडिशा है, साथ ही साथ मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश, ये सभी राज्यों में जो कोयला मिलता है वो गोंडवाना क्रम का है। और जब हम टर्शरी कोयले क्षेत्र की बात करते हैं तो टर्शरी क्रम की जो चट्टानें हैं वो लगभग 2% ही हमें अपने भारत में उपलब्ध है। और जब हम राज्यों की बात कर रहे हैं तो इसमें हम देखते हैं जो पूर्वोत्तर राज्य हैं, चाहे वो असम हो गया, मेघालय की हम बात करें या नागालैंड, और कुछ मात्रा में जम्मू कश्मीर में हमें टर्शरी क्रम की चट्टानों में टर्शरी क्रम की चट्टानों के जो कोयले हैं वो उपलब्ध मिलते हैं। तो ये हो गई कोयले की बात। अब हम बात करते हैं कोयले की क्वालिटी, मतलब कोयले के जो प्रकार हैं, रासायनिक बनावट के आधार पर उनका वितरण देखते हैं। अब हम देखते हैं कोयले के रासायनिक बनावट के आधार पर वो कितने प्रकार के होते हैं। तो सबसे उत्तम किस्म का जो कोयला होता है वो आपका एंथ्रेसाइट है। एंथ्रेसाइट में कार्बन की जो मात्रा है वो लगभग 80 से 95% तक होती है। दूसरा अच्छी क्वालिटी का हम देखें तो बिटुमिनस कोयला है। और मैं ये आपको बता दूं कि हमारे भारत में जो सर्वाधिक कोयला है, लगभग 90% तक जो कोयला मिलता है वो इसी प्रकार का बिटुमिनस कोयला ही हमें अधिक देखने को मिलता है।
और हम ये देखें, ये गोंडवाना क्रम की चट्टानों में मिलते हैं और इनमें जो कार्बन की मात्रा है बिटुमिनस कोयले में वो लगभग 75 टू 80 परसेंट तक होती है। तीसरा जो है वो आपका लिग्नाइट कोयला है। ये हम इसे मध्यम श्रेणी का कोयला भी कह सकते हैं और इनमें कार्बन की जो मात्रा है वो लगभग 45 टू 55 परसेंट तक होती है। और अभी थोड़ी देर पहले हमने बात ही की थी, सबसे निम्न कोटि का जो कोयला होता है वो आपका पीट कोयला है, क्योंकि पूर्ण रूप से कोयले के रूप में वनस्पतियों से कोयले के रूप में पूर्ण रूप से इसमें परिवर्तन नहीं हो पाया है ताप और दाब की कमी के फलस्वरूप। तो अभी भी हम ये कह सकते हैं कि ये निर्माणाधीन अवस्था में है। तो इसी कारण से ये एकदम निम्न कोटि का कोयला होता है और इस कोयले को जलाने से ये बहुत अधिक मात्रा में धुआँ छोड़ता है और कह सकते हैं ऊर्जा की मात्रा इसमें कम होती है और धुआँ ये अधिक देता है और कार्बन की मात्रा लगभग 40 परसेंट से भी कम होती है पीट कोयले में। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के अनुसार जनवरी 2001 की जब हम बात करें तो आ, हमारे भारत में लगभग दो लाख तेरह हज़ार नौ सौ पाँच मिलियन टन जो है वो कोयले के भंडार हैं। कोयले का जो उपयोग है आ, हमने बात की थी कि सबसे अधिक जो है हाँ ये लौह इस्पात उद्योग में होता है। लो जिस प्रकार हमने मैग्नीज को देखा था कि इस्पात के प्रगलन में या लौह अयस्क के प्रगलन के लिए उसे गलाने के लिए मैग्नीज का उपयोग किया जाता है, ठीक उसी प्रकार कोयले का भी उसके प्रगलन में उपयोग किया जाता है। और इन सब के साथ कृत्रिम रबड़ बनाने में, कृत्रिम पेट्रोलियम के लिए, रंग बनाने में, पेंट बनाने में, प्रिंटिंग प्रेस में, और हमने भी जैसा बोला था कि धातुओं को गलाने के साथ-साथ ताप शक्ति में भी इसका प्रयोग किया जाता है। कोयले के उत्पादन में पूरे विश्व में भारत का पांचवा स्थान है। अब हम भारत के अलग-अलग राज्यों की बात करें तो हम देखते हैं पश्चिम बंगाल के रानीगंज में प्रमुख रूप से कोयले का जो है वो उत्पादन किया जाता है और वहाँ पर भंडारण भी हमें मिलता है। इसके बाद हम देखते हैं झारखंड। झारखंड का झरिया और बोकारो क्षेत्र है। मध्य प्रदेश की हम बात करें तो मध्य प्रदेश में उमरिया है, सिंगरौली है और पंचनहान, ये प्रमुख क्षेत्र हैं कोयले के। फिर महाराष्ट्र में चांद है और वर्धा प्रमुख क्षेत्र हैं। उड़ीसा की हम बात करें तो उड़ीसा के ईब और तालचेर प्रमुख क्षेत्र हैं कोयले के।
आंध्र प्रदेश में गोदावरी और हम छत्तीसगढ़ की जब बात करते हैं तो छत्तीसगढ़ में कोरबा जो है वो प्रमुख कोयला उत्पादक जिला है और इसके साथ ही साथ चिरमिरी और झिलमिली भी जो हैं ये प्रमुख कोयला उत्पादक क्षेत्र हैं। इन प्रमुख कोयला उत्पादक क्षेत्रों के साथ ही साथ हम अन्य राज्यों की जब बात करें तो उसमें हमारा असम है, मेघालय है, अरुणाचल प्रदेश है और नागालैंड और कुछ मात्रा में जम्मू कश्मीर में भी हमें कोयला उपलब्ध मिलता है। बच्चों, आपको एक बात जानना और ज़रूरी है, आ, कोयला जो है ये खदानों से खनन खनन कार्य के द्वारा हमें पता है कि आ, आ, प्राप्त किया जाता है, कोयले का खनन कार्य किया जाता है और जब मजदूर जो है वो उन खदानों में नीचे की तरफ उतरते हैं तो वहाँ पर एक बहुत ही जहरीली गैस जो है कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है। तो क्या किया जाता है कि खनन कर्मियों के द्वारा कितनी मात्रा में आ, उस खदान में कितनी मात्रा में कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो उपलब्ध है, इस बात का पता लगाने के लिए ऐसे तो आ, बहुत सारे जो यंत्र हैं वो प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन उसमें भी हम देखते हैं कि सिंगरौली जो है यहाँ पर पक्षियों के माध्यम से इस बात का पता लगाया जाता है। जैसे ही पक्षियों को इस खदान में उतारा जाता है तो चूँकि कार्बन मोनोऑक्साइड की जो मात्रा है वो बहुत अधिक हो जाती है, ये पक्षी जो है वो लगभग पॉइंट फाइव एट तक जो है कार्बन मोनोऑक्साइड को ले पाते हैं और जब इससे अधिक मात्रा में इस कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा अधिक होती है इससे, तो इनके पंख जो हैं वो फड़फड़ाने लगते हैं और थोड़ी ही देर में ये बेहोश होकर गिर पड़ते हैं। तो फिर खनन कर्मी इस बात का पता लगा लेते हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड का जो स्तर है यहाँ पर बहुत अधिक है। अभी मैंने बताया कि ऐसे तो और बहुत सारे यंत्र आ चुके हैं, लेकिन सिंगरौली में अभी भी इन्हीं के माध्यम से ही कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा का पता लगाया जाता है। ये बात आपको जानना आवश्यक है क्योंकि बोर्ड परीक्षा के हिसाब से पूछा जा सकता है कि कहाँ पर कार्बन कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा का पता लगाने के लिए पक्षियों का इस्तेमाल किया जाता है। अब हम दूसरे जीवाश्म ईंधन पेट्रोलियम की बात करते हैं। जैसा हमने देखा था कि कोयला जो है वो वनस्पतियों के दब जाने से कालांतर में बहुत समय के बाद ताप और दाब में रूपांतरण के फलस्वरूप जो है कोयले का निर्माण हुआ है। ठीक वैसे ही आपको पता है कि हमारे हिमालय और प्रायद्वीपीय पठार, इनके बीच में एक टेथिस सागर जो है वो लहराता था और इसमें बहुत से जो जीव जंतु हैं वो रहते थे, जलीय वनस्पतियाँ मिलती थी। तो कालांतर में इन सब में इसमें जो इस समुद्री हिस्से में अवसाद के जमाव होने से, निक्षेपण होने से बहुत समय के बाद इसमें भी ताप और दाब की प्रक्रिया के फलस्वरूप रूपांतरण हुआ और ये जो है आपका पेट्रोलियम में बदल गया। तो इसीलिए हम इसे भी जीवाश्म ईंधन कहते हैं। और इसे तरल सोने की संज्ञा दी जाती है क्योंकि पेट्रोलियम जो है वो आपको बहुत कम मात्रा में, हम विश्व में देखें इसका वितरण तो विश्व के बहुत कम हिस्से में ये हमें उपलब्ध मिल, मिलता है और साथ ही साथ बहुत आवश्यकता होती है इसकी, चाहे हम व्हीकल्स की बात करें, गाड़ियों की बात करें, उद्योगों की बात करें और बहुत से इसके उपयोग हैं। तो उपयोग के कारण और दुर्लभता मतलब बहुत कम मात्रा में प्राप्त होने के कारण इसे तरल सोना की संज्ञा जो है वो प्रदान की गई है। आ, पेट्रोलियम जो है वो आपके टर्शरी काल की, टर्शरी समय की जो अवसादी शैलें या चट्टानों की हम बात करें तो उसमें हमें पेट्रोलियम आ, मिलता है भारत में। अब आ, हम देखते हैं लग 1956 में तेल और प्राकृतिक गैस आयोग ONGC इसकी स्थापना की गई थी। और हम देखते हैं कि आ, सही तरीके से तभी से आपके आ, तेल की खोज हुई और इसका उत्पादन जो है वो शुरू किया गया। अब भारत में आ, प्रमुख तेल उत्पादक क्षेत्रों की बात करेंगे तो असम से हम बहुत अच्छे से परिचित हैं, असम राज्य के डिगबोई से, जहां पर सबसे पहले तेल का उत्पादन जो है शुरू किया गया। तो असम में प्रमुख रूप से डिगबोई है, नहरकटिया है और मोरान। डिगबोई, नहरकटिया और मोरान, ये तीन प्रमुख जो हैं असम में, तीन जो हैं ये प्रमुख क्षेत्र हैं असम में। फिर जब हम गुजरात भी एक प्रमुख पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र है और गुजरात की जब हम बात करें तो यहाँ पर देखते हैं, गुजरात में देखते हैं अंकलेश्वर है, अंकलेश्वर के बाद कालोल, मेहसाना, मेहसाना के बाद कालोल है, नवागाम है और नवागाम के बाद कोसाबा और लूनेज जो है ये गुजरात में और भी प्रमुख पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र हैं। इसके बाद मुंबई हाई से हम सभी परिचित हैं, हालांकि इसकी खोज बाद में हुई, लगभग 1973 में इसकी खोज की गई और 1976 से यहाँ पर उत्पादन शुरू हो गया। मुंबई हाई जो है ये आपके मुंबई से लगभग 170 किलोमीटर दूर स्थित क्षेत्र है और यहाँ पर ये अभी प्रमुख पेट्रोलियम उत्पादक क्षेत्र बन गया है।
हमें पता है पेट्रोलियम जो जब निकलता है, जब इसे प्राप्त किया जाता है तो ये अशुद्ध रूप में होता है और इसके बाद इसे शुद्धि करने के बाद जो आपके पेट्रोल हैं, डीजल हैं, पेट्रोलियम जेली की हम बात करें या केरोसिन, ये अलग-अलग रूप में इसे हम प्राप्त करते हैं। तो जो शोधन कारखानों की जब हम बात करेंगे तो हमारे भारत में दो तरह के शोधन, तेल शोधन कारखाने मिलते हैं। एक वह क्षेत्र होता है जहाँ पर पेट्रोलियम का उत्पादन किया जाता है और उसके समीप ही, उसके पास ही जो है वो शोधन कारखाने स्थित होते हैं। और दूसरा वह क्षेत्र होता है जहाँ पर पेट्रोलियम का उत्पादन तो नहीं हो रहा है, लेकिन दूसरे क्षेत्र से उसे उस कारखाने में मंगाकर उसका शोधन कार्य जो है वो किया जाता है। तो आप कहेंगे कि फिर कैसे उसे, जहाँ पर उत्पादन ही नहीं हो रहा है तो वहाँ से पेट्रोलियम को कैसे लाया जाएगा? तो हमने परिवहन जब चैप्टर को पढ़ा था तो हमने देखा था कि पाइपलाइन परिवहन के माध्यम से पेट्रोलियम का परिवहन करके उन शोधन कारखानों तक लाया जाता है। तो जब हम क्षेत्र आधारित बात करें तो क्षेत्र आधारित में डिगबोई है आपका, असम का डिगबोई, और यहाँ पर जो तेल शोधन कारखाना है यहीं पर तेल का, पेट्रोलियम का उत्पादन किया जाता है और उस पेट्रोलियम को फिर वहीं पास में ही स्थित उसका शोधन कारखाना है जहाँ पर पेट्रोलियम का शोधन किया जाता है। अब जब हम बाजार आधारित क्षेत्र की बात करेंगे तो बाजार आधारित शोधन कारखाने में हम देखते हैं आपका बिहार में, बिहार का बरौनी जो है वो ऐसा बाजार आधारित शोधक कारखाना है जहां पर पेट्रोलियम का उत्पादन तो नहीं किया जाता, लेकिन दूसरे क्षेत्र से पाइपलाइन के माध्यम से पेट्रोलियम को मंगाया जाता है और फिर उस क्षेत्र में उसका शोधन कार्य किया जाता है। तो ये भी बोर्ड परीक्षा के हिसाब से आपसे पूछा जा सकता है कि बाजार आधारित एग्जाम्पल आपसे शोधन कारखाना का और दूसरा जो है वो क्षेत्र आधारित शोधन कारखाना कौन सा है। तो ये दो आपको ध्यान में रखने हैं। अब हम बात करते हैं परंपरागत जो ऊर्जा स्रोत हैं उसके अंतर्गत प्राकृतिक गैस। तो प्राकृतिक गैस की जब हम बात करेंगे तो इसमें हमें ये जानना ज़रूरी है, जैसे हमने ONGC की बात की थी, जो पेट्रोलियम की खोज की जिसने और उसके माध्यम से उसका उत्पादन किया जाता है, तो ऐसे ही प्राकृतिक गैस के लिए गेल की जो स्थापना है 1984 में की गई और गेल का फुल फॉर्म होता है gas authority of India limited.
तमिलनाडु, इसमें जब हम प्राकृतिक गैस की और आगे चर्चा करेंगे तो इसके पहले हम ये देख लेते हैं कि तमिलनाडु राज्य का जो रामनाथपुरम जिला है, यहाँ पर प्राकृतिक गैस के विशाल भंडार होने के कुछ प्रमाण या संकेत जो हैं वो मिले हैं।